हाई दोस्तों आज एक और नई वीडियो में आपका सवगत है आज हम लोग इस वीडियो में सबसे पहले चार्जिस के बारे में हम लोग पात करेंगे यह चार्जिस जो है 1st November 2024 से यह लागू होगा इस चार्जिस में क्या-क्या बताया गया वो जानते हैं 3.75 पर एनम जो है सब क्रेडिक काड पर लगेगा और अन्सेकर क्रेडिक काड पर लगेगा और अप्लिकेवल टू अल डिटेल क्याश टांजिक्शन एक्सेप सोरे डिफेंस क्रेडिक काड पर यह नहीं लगेगा 3.75 पर मन लगेगा पहले जो सब्सक्राइब का जो फैनांस चार्जिस जो था पहले 3.5 परसेंट था या 3.25 परसेंट अभी जो है 3.75 परसेंट कर दिया गिया इसके बाद जो नेक्स अपडेट एक आया है यूटिलिटी पेमेंट फीस के बारे में आया है एक यह जो है एक आपका 10 तारीक बिल जनरेट होता है तो 11 तारीक से लेके अगले महिने 10 तारीक तक अगर एक बिलिंग साइकलिप अगर 50,000 से जादा आप स्पेंड करते हैं यूटिलिटी बिल पेमेंट के लिए तो उसमें आपको 1% का चार्ज़ेस लगेगा प्लस 18% जो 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 जी एक य सिर्फ यूटिलिटी पेमेंट जैसे आप गैस का गैस पेमेंट करते हैं तो अगर यह सब 50,000 से उपर इस्पेंड करेंगे तो आपको जो है 1% का फिस लगेगा अगर अगर इस्पेंड करते हैं जैसे फिलिपकाट पे अमेजॉन पे या कैस में कोई स्वापिंग करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लागा हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें थैंक्यू धने बाद